तेज परताब यादव ने सरकारी बंगले को खाली कर कहा कि नितिश कुमार और शुशिल कुमार मोधी ने इस बंगले में भूत छोड़ दिया है। जैसा कि भारत और भूठान इस साल 50 वर्सों के राजनेएक संबंदो का जश्न मनाते हैं, विदेश मंत्री शुश्मा स्वराज ने बुधवार को कहा कि ये दोनों देशों के बीच संबंदो को आगे बढ़ाने के बारे में पर्ति भिंबित करने का एक बड़ा आवसर है। सिंद 6 अपरेल को रिलीज की जाएगा। मोबाइल वोलेट कमपनी ने KYC नियमो का पालन नहीं किया है, जिसकी वज़े से RBI मोबाइल वोलेट को बंद करने का फैसला ले सकती है। वो भुगताओं को KYC कराने के लिए अपने पेन कार्ड और आधार काउड को अपने मोबाइल वोलेट से लिंग करना होगा। फिलाल के लिए बस इतना ही, बाकि देश और दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए NewStamps India और हमारे YouTube चैनल को लाइक और सब्स्राइब करना ना भूलेगा।